खुजली की समस्या से पाए छुटकारा। त्वचा में खुजली होना एक आप समस्या है जिससे बहुत से लोग प्रभावित होते हैं। लेकिन त्वचा में खुजली होने के कारण व्यक्तिगत और व्यावसायिक दोनों ही जीवन में आपको परेशानी हो सकती है। लेकिन आप त्वचा में खुजली होने की इस समस्या का समाधान कुछ घरेलू उपायों के माध्यम से कर सकते हैं। त्वचा में खुजली आने पर आप इन प्राकृतिक उपायों को अपना सकते हैं जो बहुत ही असरदार और प्रभावी माने जाते हैं। इस वीडियो में आप त्वचा में होने वाली खुजली को ठीक करने के gharelu nuskhe जानेंगे। आइए जानते हैं त्वचा में खुजली होने पर आप किन उपचारों का उपयोग कर सकते हैं। त्वचा की खुजली क्या है? मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग त्वचा को माना जाता है। त्वचा की खुजली एक सनसनी होती है जो त्वचा या तंत्रिका कोशिकाओं की जलन से उत्पन्न होती है। चिकित्सकीय रूप से खुजली को प्रुरिट्स के रूप में जाना जाता है। त्वचा में खुजली होने के बहुत से कारण हो सकते हैं, जिनके परिणामस्वरूप आपकी त्वचा में दाने आ सकते हैं या लाल चकत्ते आदि बन सकते हैं। इस तरह से त्वचा की खुजली आपके लिए असुविधा का कारण बन सकती है। त्वचा की खुजली के लक्षण। आप अपने शरीर के कुछ हिस्सों में खुजली का अनुभव कर सकते हैं। विशेष रूप से त्वचा में खुजली गुप्तांगों, बाहों, पैरों या आपके शरीर के अन्य हिस्सों में देखने को मिल सकती है। इस तरह से खुजली होने के कारण आपके शरीर में कुछ परिवर्तन भी देखने में आ सकते हैं, जैसे कि लाल धब्बे, त्वचा में छाले या फफोले, परतदार त्वचा आदि। इसके अलावा आपको होने वाली खुजली लंबे समय तक चल सकती है, जो आपके दैनिक जीवन को प्रभावित करती है। इस प्रकार लंबे समय तक होने वाली खुजली धीरे धीरे त्वचा के दाने का रूप ले सकती है। यदि आप भी त्वचा की खुजली से प्रभावित हैं तो यहाँ बताए जा रहे प्राकृतिक और घरेलू उपायों को अपना सकते हैं। त्वचा की khujli ka ilaj नारियल तेल। जिन लोगों त्वचा की खुजली है वे उपचार के रूप में नारियल तेल का उपयोग कर सकते हैं। अध्ययनों से पता चलता है कि नारियल तेल में मौजूद पोषक तत्व खुजली प्रभावित क्षेत्रों में औषधि का काम करता है। नारियल तेल में प्राकृतिक एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं जो त्वचा में संक्रमण के प्रभाव को कम कर सकते हैं। आपको शायद पता हो कि त्वचा संक्रमण का प्रमुख कारण बैक्टीरिया होते हैं। नारियल तेल में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट गुण त्वचा में मौजूद बैक्टीरिया के विकास और प्रभाव दोनों को ही रोकने में मदद करते हैं। इसके अलावा नारियल तेल का उपयोग त्वचा को प्राकृतिक नमी दिलाता है। इस तरह से आप त्वचा की खुजली दूर करने के लिए नारियल तेल का उपयोग कर सकते हैं। खुजली दूर करने का घरेलू नुस्खा बेकिंग सोडा। शारीरिक स्वच्छता खुजली का सबसे आसान और प्रभावी उपाय होता है। शरीर को साफ रखने और खुजली से छुटकारा पाने के लिए बेकिंग सोडा का उपयोग किया जा सकता है। इसके लिए आप अपने नहाने के पानी में थोड़ा सा बेकिंग सोडा मिलाएं और इस पानी से स्नान करें। खुजली के दौरान गर्म पानी में बेकिंग सोडा का उपयोग बहुत ही लाभकारी होता है। लेकिन शरीर के किसी हिस्से विशेष में अधिक खुजली हो तो आप बेकिंग सोडा के पेस्ट का भी उपयोग कर सकते हैं। इसके लिए आप एक चम्मच बेकिंग सोडा लें और पानी की कुछ मात्रा मिलाकर एक पेस्ट बना लें। इस पेस्ट को प्रभावित क्षेत्र में लगाएं और दो से पाँच मिनट के अंदर ही इसे पानी से धो लें।
बेकिंग सोडा का उपयोग करते समय इस बात का ध्यान दें कि इस पेस्ट को त्वचा अधिक समय तक न लगे रहने दें, क्योंकि लंबे समय तक उपयोग करने पर यह आपकी त्वचा को नुकसान पहुंचा सकता है। त्वचा खुजली समस्या समाधान ओटमील से। जो लोग लंबे समय से खुजली से परेशान हैं वे ओटमील के लाभ प्राप्त कर सकते हैं। खुजली प्रभावित क्षेत्र में पानी के साथ ओटमील का उपयोग करने से सुखद अनुभव प्राप्त होता है। इसके लिए आप अपने नहाने के गर्म पानी दो कप ओटमील को मिलाएं और प्रभावित क्षेत्र को इस पानी से धुलें। लेकिन खुजली प्रभावित क्षेत्रों में अधिक गर्म पानी का उपयोग करने से बचें, क्योंकि बहुत गर्म पानी आपकी क्षतिग्रस्त त्वचा को और अधिक खराब कर सकता है, जिससे आपकी खुजली की समस्या और भी गंभीर हो सकती है। ओटमील त्वचा की खुजली दूर करने का यह सबसे अच्छा और प्रभावी घरेलू उपचार है।
यह वीडियो पसंद आया हो तो अभी हमारी वीडियो लाइक करें, शेयर करें और हमारा Hashmi dot com channel subscribe करें। धन्यवाद।